नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में Jharkhand दूसरे नंबर पर। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में Jharkhand दूसरे नंबर पर रहा। शहरी स्वच्छता में बुड्डू और चाईबासा ने भी पुरस्कार जीते हैं। नई दिल्ली स्थित तालकटोरा स्टेडियम में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की मौजूदगी में केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने शनिवार को स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में Jharkhand को 100 शहरी निकायों वाले राज्यों में देश के सेकेंड टॉपर राज्य का सम्मान प्रदान किया। इस अवसर पर Jharkhand सरकार की ओर से नगर विकास एवं आवास विभाग अंतर्गत राज्य शहरी विकास अभिकरण के निदेशक अमित कुमार ने सम्मान प्राप्त किया है। पूर्वी जोन के पचास हजार से एक लाख आबादी वाले नगर निकायों में चाईबासा को बेस्ट सिटीजन फीडबैक के लिए सम्मानित किया गया। वहीं पूर्वी जोन के पंद्रह हजार से पच्चीस हजार आबादी वाले नगर निकायों में बुड्डू को बेस्ट सिटीजन फीडबैक के लिए सम्मानित किया गया है। Jharkhand में दुर्गा पूजा पर बारिश के आसार हैं। महासप्तमी से महादशमी तक राज्य के ऊपर घने बादल छाए रहेंगे। दो अक्टूबर को राज्य के कुछ हिस्सों में हल्की छिटपुट बारिश भी होगी, लेकिन तीन और चार अक्टूबर को Ranchi व अन्य जगहों पर दिन भर बारिश होने का पूर्वानुमान है। महाअष्टमी के दिन तीन अक्टूबर को कहीं-कहीं भारी बारिश होने की चेतावनी भी दी गई है। बता दें, सिस्टम कमजोर होने के बावजूद महादशमी के दिन भी बादल छाए रहेंगे। इस दिन भी एक या दो बार बारिश होने की संभावना व्यक्त की गई। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार बंगाल की खाड़ी के उत्तर पूर्वी भाग पर बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन के कारण इसका असर 24 घंटे के बाद पड़ना शुरू हो जाएगा। इसके उत्तर पूर्व दिशा में बढ़ने के कारण पश्चिम बंगाल के गांगेय क्षेत्र से सटे संथाल परगना समेत राज्य के पूर्वी हिस्से में अच्छी बारिश होने की संभावना है। Jharkhand सरकार ने केंद्र को सुखाड़ के लिए नहीं भेजे प्रस्ताव। Jharkhand सरकार ने अभी तक केंद्र सरकार को राज्य को सुखाड़ घोषित करने हेतु कोई भी प्रस्ताव नहीं भेजा है। वहीं केंद्र सरकार ने राज्य आपदा मोचन निधि के तहत 635 करोड़ रुपए, केंद्रीय हिस्से के रूप में चार सौ छिहत्तर करोड़ व राज्य के हिस्से के रूप में एक सौ अंठावन करोड़ रुपए राशि आवंटित की है। यह जानकारी केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने पलामू के सांसद बी डी राम को लिखित रूप से दी है। बता दें, पलामू के सांसद बी डी राम ने Jharkhand सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार राज्य आपदा मोचन निधि से फंड आवंटित होने के बाद भी Jharkhand सरकार ने राज्य की जनता को सुखाड़ से राहत देने संबंधी कोई भी घोषणा नहीं की। यह बताता है कि राज्य सरकार सुखाड़ के प्रति गंभीर नहीं है, उसे किसानों के दुख दर्द से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ राजनीति करनी है।
पुलिस और माओवादियों में मुठभेड़, तीन को लगी गोली। चतरा जिले के हंटरगंज वशिष्ठ नगर थाना क्षेत्र के फाटा गांव के आसपास के क्षेत्रों में शनिवार को सुरक्षा बलों और भाकपा माओवादियों के बीच भीषण मुठभेड़ हुई। तेरह दिनों में माओवादियों के साथ मुठभेड़ की यह दूसरी घटना हुई है। इससे पूर्व 18 सितंबर को चतरा पलामू बॉर्डर स्थित बिरमा कुम जंगल में हुई थी, जिसमें सीआरपीएफ का एक जवान बलिदानी हो गया था। बता दें, इस मुठभेड़ में तीन माओवादियों को गोली लगने की सूचना है। शनिवार को हुई मुठभेड़ में घटनास्थल से एक इंसास राइफल, चार मैगजीन, एक एलएमजी मैगजीन, एक सौ पंचानवे कारतूस, कई मोबाइल फोन, दवाइयाँ, दो केन आईडी, वायरलेस सेट, नक्सली साहित्य व दैनिक उपयोग में आने वाले सामान बरामद हुए हैं। इसकी जानकारी पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन ने पत्रकारों को दी है। कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव लड़ रहे के एन त्रिपाठी का नामांकन रद्द। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ने के लिए नामांकन करने वाले डाल्टनगंज के पूर्व विधायक के एन त्रिपाठी को झटका लगा है। निर्वाची पदाधिकारी मधुसूदन मिस्त्री ने उनका नामांकन रद्द कर दिया है। 30 सितंबर को तीन लोगों ने नामांकन किया था। शनिवार को कांग्रेस मुख्यालय नई दिल्ली में नामांकन पत्रों की जांच हुई। इस दौरान त्रिपाठी का नामांकन अवैध करार दिया गया। अब कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर मैदान में रह गए हैं। 4G इंटरनेट सेवा से भिन्न है 5G सेवा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को 5G इंटरनेट सेवा लॉन्च कर दिया है। यह सेवा फिलहाल देश के तेरह शहरों में शुरू की गई है, लेकिन जल्द ही यह सेवा Jharkhand समेत तमाम शहरों में पहुंच सकती है। बता दें, प्रथम चरण में यह सेवा राजधानी क्षेत्रों में पहुंच सकती है। ऐसे में राजधानी रांची के लोगों को भी इसका लाभ अवश्य मिलेगा। इस सेवा के लॉन्च होने से लोगों की जीवन गति भी बढ़ जाएगी। वजह साफ है, लोगों की दिनचर्या इस समय पूरी तरह से मोबाइल व इंटरनेट आधारित हो गई है। सरकारी व गैर सरकारी कार्यालयों में भी इंटरनेट के कारण जो काम आधे घंटे में संपन्न होते थे, वह काम अब 10 मिनट में संपन्न होंगे, क्योंकि 5G सेवा की रफ्तार 4G सेवा से 10 गुना ज़्यादा है। देवघर में बिजली कार्यालय में ताला जड़ा, बंधक बने रहे एसडीओ। महीने भर चलने वाले श्रावणी मेला में बिजली व्यवस्था दुरुस्त रहे, इसके लिए विभाग ने 407 मजदूरों को दैनिक पारिश्रमिक पर काम पर रखा था। निरंतर एक माह तक अपनी हाड़तोड़ सेवा देने वाले इन श्रमिकों को विभाग ने तीन माह बीत जाने के बाद भी उनकी पारिश्रमिक भुगतान नहीं किया। लगातार विभाग द्वारा टाल मटोल किए जाने से शनिवार को इन मजदूरों का सब्र का जवाब दे दिया है। तकरीबन सौ की संख्या में एसडीओ कार्यालय पहुंचे इन श्रमिकों ने कार्यालय अंदर मौजूद एसडीओ समेत कर्मियों को बंधक बनाते हुए बाहर से ताला मार दिया। ये अधिकारी व कर्मी तकरीबन चार घंटे तक कार्यालय में बंधक बने रहे। इसकी जानकारी के बाद जब पुलिस मौके पर पहुंची तो ताला खुलवाकर बंधक बने सभी को मुक्त कराया गया।
रामगढ़ में लूट की योजना बना रहे पाँच अपराधियों को किया गिरफ्तार। रामगढ़ में बड़े व्यवसायी व प्राइवेट फाइनेंस कंपनी के कलेक्शन एजेंटों से कलेक्शन का पैसा लूटने की योजना बना रहे पाँच अपराधियों को पुलिस ने छापेमारी कर गोला से गिरफ्तार किया है। पाँचों अपराधी गोला के निरंजन चंद्र पोद्दार के मकान में किराए में रह रहे थे। इन अपराधियों के पास से एक पिस्टल, दो कारतूस, एक धारदार चाकू, तीन मोबाइल, एक टैब व एक अपाची मोटरसाइकिल भी जब्त की गई है। यह जानकारी एसपी पीयूष पांडे ने शनिवार को प्रेस वार्ता में दी है। उन्होंने बताया है कि तीन से चार दिन पूर्व रामगढ़ थाना क्षेत्र के दो घरों डकैती हुई थी। इस कांड में पकड़े गए अभियुक्तों में से कुछ शामिल थे। बेहतरीन प्रदर्शन करने वाली एनसीसी कैंडिडेट dumka में सम्मानित। नई दिल्ली में आयोजित थल सैनिक कैंप्स 2022 में राष्ट्रीय स्तर पर बेहतरीन प्रदर्शन कर वापस लौटी एनसीसी के गर्ल्स कैंडिडेट को शनिवार को dumka के नेशनल हाई स्कूल मैदान में स्थित चार Jharkhand एनसीसी गर्ल्स बटालियन के मुख्यालय में आयोजित एक विशेष समारोह में सम्मानित किया गया। मुख्य अतिथि संथाल परगना के डीआईजी सुदर्शन मंडल ने इस समारोह में एकलव्य मॉडल आवासीय बालिका विद्यालय काठीजोरिया की एनसीसी कैंडिडेट सेवन शीला मुर्मू, सुप्रिया हंसदा व सरिता मुर्मू और देवघर के आरडी बाजला कॉलेज की रचना कुमारी को सम्मानित किया। Jharkhand के इकतालीस सौ सत्रह स्कूलों में नहीं हुआ पीटीएम। Jharkhand के इकतालीस सौ सत्रह स्कूलों में पेरेंट्स टीचर मीट नहीं हो सका है। इन स्कूलों ने अब तक पीटीएम नहीं होने का कारण भी स्पष्ट नहीं किया है। ऐसे में शिक्षा विभाग ने संबंधित स्कूलों की विद्यालय प्रबंधन समिति और शिक्षकों पर कार्रवाई का निर्देश दिया है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षकों को 20 अक्टूबर तक कार्रवाई कर रिपोर्ट तलब की है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने सभी स्कूलों में अगस्त में पेरेंट टीचर मीट का आयोजन करने का निर्देश दिया था। Jharkhand में sarkar aapke dwara कार्यक्रम जल्द। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर sarkar aapke dwara आपके अधिकार कार्यक्रम फिर से शुरू होगा। बताया जा रहा है कि इसी माह इस कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। कार्यक्रम के दौरान Hemant सरकार की ओर से हाल में शुरू की गई नई योजनाओं का भी लाभ लोगों तक पहुंचाने पर जोर रहेगा। सुखाड़ से निपटने के लिए अनुदान पर बीज उपलब्ध कराने के साथ ही हर गाँव में पाँच पाँच योजनाओं का लाभ देकर लोगों को रोजगार से जोड़ने का काम भी इस कार्यक्रम के माध्यम से किया जाएगा। Jharkhand के सभी पूजा पंडालों में टीकाकरण कैंप। राज्य में कोविड टीकाकरण के सुस्त रफ्तार को तेज करने को लेकर राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन Jharkhand के अभियान निदेशक डॉक्टर भुवनेश प्रताप सिंह ने सभी जिले के नोडल पदाधिकारियों के साथ बैठक की। अभियान निदेशक ने निर्देश दिया है कि राज्य में जितने भी पूजा पंडाल बने हैं, सभी में कोविड टीकाकरण के केंद्र बनाए जाएं। साथ ही राज्य के सभी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर में भी टीकाकरण केंद्र खोले जाएं।
बैठक के दौरान टीका का उपयोग नहीं होने की वजह से एक्सपायर होने की स्थिति पर भी चर्चा हुई। कोविड टीकाकरण के राज्य नोडल पदाधिकारी डॉक्टर राकेश दयाल ने राज्य में कोविड टीकाकरण की अद्यतन स्थिति से अवगत कराया। कई जिलों में कोविड टीकाकरण की लगातार गिरती संख्या पर अभियान निदेशक ने काफ़ी नाराज़गी ज़ाहिर की। महिलाओं की सुरक्षा के लिए शक्ति स्क्वाड करेगी पेट्रोलिंग। दुर्गा पूजा के दौरान महिला श्रद्धालुओं में विश्वास जगाने के लिए पूर्वी सिंहभूम जिला पुलिस ने शक्ति दस्ते को तैनात किया है। जमशेदपुर के इस्पात शहर में इस मोबाइल दस्ते को महिलाओं के साथ होने वाली छेड़खानी और उपद्रवियों पर नज़र रखने के लिए तैनात किया गया है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक प्रभात कुमार, अतिरिक्त जिला मजिस्ट्रेट नंद किशोर लाल ने शुक्रवार को शक्ति दस्ते को हरी झंडी दिखाई। यह दस्ता त्यौहार के दौरान 25 पिंक स्कूटी पर शहर के चारों ओर पेट्रोलिंग करेगा। Jharkhand में महँगी शराब बेचकर भी रुपए नहीं कमा पा रही सरकार। Jharkhand में शराब की कीमत बढ़ रही है, लेकिन सरकार का खजाना अब भी खाली है। उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग लक्ष्य से 300 करोड़ रुपए पीछे चल रहा है। विभाग का 30 सितंबर तक 1255 करोड़ रुपए का राजस्व लक्ष्य पूरा करना था, लेकिन करीब 955 करोड़ रुपए ही अब तक आ सका। राज्य में 11 जिलों की स्थिति राजस्व वसूली में बेहद ही खराब है। इसे लेकर विभाग ने इन जिलों के उत्पाद अधिकारियों पर राजस्व बढ़ाने का दबाव बनाया है और उन्हें कार्रवाई की चेतावनी भी दी गई। बता दें, पर्याप्त मात्रा में शराब नहीं रखने वाले दुकानदारों, थोक विक्रेताओं को भी धमकाया गया है कि अगर वे स्थिति को नियंत्रित नहीं किए तो उनके लाइसेंस को रद्द करने तक की भी कार्रवाई होगी। अभिनेत्री भाग्यश्री संग डांडिया नाइट में झूमा Ranchi. Jharkhand की राजधानी Ranchi में दुर्गा पूजा का उत्सव देखने को बन रहा है। चाहू और माँ दुर्गा की भक्ति की बयार बह रही है। शनिवार को सभी जगह पूजा पंडाल खुल गए हैं। लोगों ने माँ दुर्गा का दर्शन शुरू कर दिया है। शनिवार शाम से ही पट खुलने का सिलसिला शुरू हो गया। बता दें, दीपा टोली में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पूजा पंडाल का उद्घाटन किया। इस मौके पर उन्होंने लोगों को दुर्गा पूजा की शुभकामनाएँ दी। कोरोना के कारण दो वर्षों तक पूजा की सिर्फ़ रस्म अदाई हुई थी। इस बार लोगों का उत्साह कुछ ज़्यादा नज़र आ रहा है। हर ओर चहल पहल नज़र आ रही है। राजधानी Ranchi में हर ओर मेला जैसा माहौल है। पूजा समितियों ने एक से बढ़कर एक पूजा पंडालों का निर्माण कराया है। इसे देखने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ रही है। टीएसएलपीएल खदान को 10 से अनिश्चितकालीन के लिए बंद करेंगे ग्रामीण। टीएसएलपीएल खदान को 10 अक्टूबर से सरांडा विकास समिति के बैनर तले गंगदा और छोटा नागपुर पंचायत के ग्रामीण, मानकी, मुंडा और जनप्रतिनिधि विभिन्न मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन बंद करेंगे। उक्त जानकारी समिति के अध्यक्ष स गंगदा पंचायत के मुखिया राजू सांडिल ने दी है।
उन्होंने कहा है कि टीएसएल पीएल खदान से प्रभावित गांवों के बेरोजगारों को खदान में अस्थायी नौकरी, कंपनी कार्यरत लोगों को पीएफ, बोनस ग्रेच्युटी, दोनों पंचायतों के ग्रामीणों को टाटा स्टील के इस्पात में मुफ्त चिकित्सा की सुविधा, पेयजल, शिक्षा, सड़क, बिजली, स्वास्थ्य आदि बुनियादी सुविधा सहित अन्य कई सुविधाओं की मांग रखी गई है। मंत्री आलमगीर ने कहा, नहीं जाएगी मनरेगा कर्मियों की नौकरी। स्वीकृत पद से अलग बहाल हुए किसी भी मनरेगा कर्मियों की नौकरी नहीं जाएगी। सभी कर्मियों का आउटसोर्सिंग के आधार पर समायोजन किया जाएगा। यह बातें ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने बुधवार को पाकुड़ परिसदन में कही। उन्होंने कहा है कि जिले में कई सड़कों का निर्माण शुरू होने वाला है। गंधाईपुर से जुड़ी सभी सड़कों का काम शुरू होगा। शैतान खान से पाकुड़ धुलियान तक सड़क का निर्माण होना है। इसका विस्तार पुलिस लाइन तक करने की योजना है, इसलिए काम रुका हुआ है। बाईपास सड़क के मुद्दे पर मंत्री ने कहा है कि दुर्गा पूजा के बाद यह काम भी शुरू होने वाला है। लॉन बॉल में आरजू रानी ने जीता गोल्ड। भरनो प्रखंड के मालदो गांव निवासी युवा लॉन बॉल खिलाड़ी आरजू रानी 27 वर्षीय ने गुजरात के अहमदाबाद में आयोजित छत्तीसवें नेशनल गेम्स में गोल्ड मेडल जीता है। आरजू रानी भरनो प्रखंड के मालगो गांव निवासी पारा शिक्षक आयुब कोटवार और जहां आरा खातून की पुत्री है, जो वर्तमान में प्रोजेक्ट बालिका उच्च विद्यालय भरनो में सहायक शिक्षिका के पद पर कार्यरत है। बता दें, आरजू रानी ने शनिवार को गुजरात के अहमदाबाद स्थित केशविले स्टेडियम में आयोजित छत्तीसवां नेशनल गेम्स में लॉन बॉल खेल में फोर्थ वीमेंस टीम के साथ जीतकर Jharkhand को इस नेशनल गेम्स में पहला गोल्ड मेडल दिलाने का कामयाबी हासिल की है। Jharkhand के रांची में जी ट्वेंटी देशों की होगी बैठक। जी ट्वेंटी दुनिया के विकासशील व विकसित देशों का संगठन की बैठक 16 से 17 फरवरी और 16 से 17 मार्च 2023 को रांची में होगी। बैठक स्थल रांची के कोल इंडिया कॉन्फ्रेंस हॉल में होगी, जिसमें जी ट्वेंटी देशों के करीब 540 प्रतिनिधि भाग लेंगे। शुक्रवार को देश के जी ट्वेंटी के निदेशक मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स सहित दो सदस्यीय टीम ने पुलिस मुख्यालय में डीजीपी नीरज सिन्हा, एडीजी अभियान संजय, आईजी अभियान अमोल होमकर और एसपी सुरक्षा शिवानी तिवारी सहित अन्य अधिकारियों के साथ जी ट्वेंटी की टीम ने बातचीत की है। आदिवासी sarna dharma code 20 नवंबर तक लागू करने का अल्टीमेटम। sarna dharma code की मांग को लेकर कोलकाता के रानी रासमनी रोड में आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष साल खान मुर्मू की अध्यक्षता में जनसभा हुई। इसमें सरना धर्म गुरु बंधन तिग्गा बतौर मुख्य अतिथि मौजूद थे।
पाँच राज्यों से बड़ी संख्या में लोग शामिल थे। इसमें निर्णय लिया गया है कि सालखन मुर्मू के नेतृत्व में आदिवासी सेंगेल अभियान और धर्मगुरु बंधन तिग्गा के नेतृत्व में राष्ट्रीय सरना धर्म रक्षा अभियान मिलाकर sarna dharma code की मान्यता के लिए संयुक्त आंदोलन करेंगे। घोषणा की गई है कि यदि केंद्र सरकार 20 नवंबर तक sarna dharma code को मान्यता नहीं प्रदान करती है तो 30 नवंबर को पाँच राज्यों में रेल रोड चक्का जाम किया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.